ये सिरप हमारे वज़न को कम करता है, यानी जो हमारे शरीर का वेट है, उसे लॉस करने का काम करता है ये सिरप। और जैसे कि अगर आपके पेट में जो घेरापन की समस्या है, ये उसे भी ठीक करने का काम ये सिरप करता है। और जैसे कि ये सिरप आपके इम्यूनिटी पावर को भी मज़बूत करने का काम करता है। और जैसे कि आपके जब शरीर का वज़न कम होगा तो जो आपके पेट के जो घेराव है वो भी कम करने का काम ये सिरप करता है। और इस सिरप का उपयोग किस प्रकार की दिक्कत या फिर मरीज़ को क्या दिक्कत, क्या समस्या रहती है, तब डॉक्टर के द्वारा ये सिरप दिया जाता है। या फिर ये सिरप और किस प्रकार के रोग, किस प्रकार की समस्या मरीज़ को रहती है, तब भी डॉक्टर के द्वारा दिया जाता है। इसके बारे में आज हम आपको पूरा डिटेल से हिंदी में जानकारी देंगे। इस सिरप का डोज क्या होता है, ये सिरप पीना कैसे होता है, ये सिरप कौन पी सकता है, कौन नहीं पी पी सकता है, कितने एज से कितने एज तक डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है, इसके बारे में पूरा डिटेल से जानकारी आज हम आपको हिंदी में जानकारी देंगे। जैसे कि अगर किसी का वेट है, यानी जो शरीर का वजन है वो बहुत ज़्यादा बढ़ गया है, तो उस समस्या में डॉक्टर के द्वारा उसका वेट यानी जो उसका वज़न है उसे कम करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए दिया जाता है। और जैसे कि उच्च रक्तचाप की समस्या में भी डॉक्टर के द्वारा ये सिरप मरीज़ को पीने के लिए दिया जाता है, जब किसी को उच्च रक्तचाप की समस्या रहता है तब। और जैसे कि ये सिरप आपके पाचन शक्ति को बढ़ाता है, और जैसे कि अगर आपको एसिडिटी या फिर गैस की समस्या रहता है तो ये उसे भी एक प्रकार से ठीक करने का काम करता है। ये सिरप काफ़ी अच्छा सिरप होता है, डॉक्टर के द्वारा ये सिरप काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है, यानी जो आपके शरीर का वजन है उसे कम करने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप काफ़ी ज़्यादा मरीज को दिया जाता है पीने के लिए। जब किसी का वेट जाता है, यानी बढ़े हुए वेट को एक नॉर्मल रेंज तक लाने के लिए डॉक्टर के द्वारा ये सिरप मरीज को पीने के लिए प्रिस्क्राइब किया जाता है।
बढ़
और जैसे कि ये सिरप कोलेस्ट्रॉल की जो मात्रा यानी जो उसका कोलेस्ट्रॉल का का लेवल है, कोलेस्ट्रॉल के लेवल को भी नॉर्मल रेंज तक लाने के का काम ये सिरप करता है।
और
ये सिरप काफ़ी अच्छा सिरप होता है, डॉक्टर के द्वारा ये सिरप काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि ये सिरप पेट की चर्बी को कम करता है, यानी अगर किसी के पेट में बहुत ज़्यादा चर्बी की समस्या आ जाता है, उसका पेट एकदम निकल आता है, पेट एकदम अजीब सा फूला फूला सा दिखाई देता है, तो इन सारी समस्याओं को ये सिरप एक प्रकार से ठीक करने का काम करता है। यानी जब ये आपके वेट को घटाएगा तो जाहिर सी बात है जो आपका पेट होगा वो अंदर जाएगा, यानी आपका पेट एकदम नॉर्मल दिखने लगेगा। जब आपका वेट कम होगा तो आपकी बॉडी है वो भी आपको एकदम अच्छा और स्वस्थ आपको महसूस होगा। जैसे कि जब ये सिरप आप पियेंगे तो धीरे धीरे जो आपकी चर्बी की मात्रा है वो धीरे धीरे कम होगा और आपका वेट भी धीरे धीरे कम होगा।
ये
ये सिरप काफ़ी अच्छा सिरप होता है। ये वजन कम करने में लाभ पहुंचाने वाला ये सिरप डॉक्टर के द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है।
सिरप और
और जैसे कि आपने देखा होगा, जब किसी को मोटापे की समस्या रहती है, यानी जब उसका वेट कंटिन्यू बढ़ता रहता है, तो बढ़े हुए वेट के कारण आपने देखा होगा उसे बहुत ज़्यादा दिक्कत, बहुत ज़्यादा एक प्रकार से समस्याओं का सामना कर, करना पड़ता है। उसके बॉडी भी प्रॉपर रूप से ठीक नहीं रहता है, उसे एक दिन या दो दिन लगातार कंटिन्यू कोई ना कोई समस्या होता रहता है उसकी हाई वेट के कारण, तो इन सारी समस्याओं को ये ठीक करने का काम करता है। ये आप, ये सिरप आपके वेट को नॉर्मल रेंज तक लाने का काम करता है। ये सिरप डॉक्टर के द्वारा काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा, अगर किसी का वेट बहुत ज़्यादा रहता है तो उसमें आपको बहुत सारे समस्या देखने को मिलेंगे, जैसे कि उसे थायराइड की समस्या हो जाता है अगर उसका वेट ज़्यादा रहता तो ज़्यादा रहता है तो शुगर की समस्या हो जाता है अगर उसका वेट ज़्यादा रहता है तो। जैसे कि एक बार हम आपको फिर बता दे रहे हैं ये सिरप काम क्या करता है। जैसे कि ये आपके पेट में जो चर्बी बढ़ी रहती है उस चर्बी को एक प्रकार से ये धीरे धीरे करके घटाने का काम करता है। और जैसे कि अगर आपके पेट में जो घेराव की समस्या रहता है, जब आप का वेट बहुत ज़्यादा रहता है तो आपका जो पेट है वो एक प्रकार से घेरा के जैसा हो जाता है, तो वो भी समस्या को ये सिरप ठीक करने का काम करता है। ये सिरप आपके शरीर को एकदम हेल्दी बना के रखता है। ये सिरप काफ़ी अच्छा सिरप होता है। ये सिरप और भी बहुत सारी दिक्कत, बहुत सारी समस्याओं में डॉक्टर के द्वारा प्रेस्क्राइब किया जाता है। और जैसे कि थायराइड की समस्या हो जाता है तो इन सारी समस्याओं को एक प्रकार से ये सिरप जड़ से ठीक करने का काम करता है। यानी जाहिर सी बात है, जब आपका वेट यानी जो आपका वजन है वो कम होगा तो ये सारी जो समस्याएं हैं ये भी एक प्रकार से धीरे धीरे ठीक हो जाती हैं इस सिरप से। ये सिरप काफ़ी अच्छा सिरप होता है, डॉक्टर के द्वारा ये सिरप काफ़ी ज़्यादा प्रिस्क्राइब किया जाता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के डोज के बारे में बताते हैं। इस सिरप का क्या डोज होता है, कैसे डॉक्टर के द्वारा ये सिरप कैलकुलेट करके मरीज को पीने के लिए बताया जाता है। जैसे कि जो सिरप का डोज होता है यानी जो दवा का डोज होता है, ये डॉक्टर मरीज की स्थिति, उसके एज, उसके बॉडी वेट और उसके दिक्कत और समस्या को देखते हुए इस दवा का डोज निर्धारित करके बताते हैं। लेकिन जो एडल्ट में इस दवा का डोज डॉक्टर के द्वारा पीने के लिए बताया जाता है वो 10 एम एल सुबह और 10 एम एल शाम को डॉक्टर के द्वारा ये सिरप पीने के लिए बताया जाता है। चलिए अब हम आपको इस सिरप के साइड इफ़ेक्ट के बारे में बताते हैं। जैसे कि इस सिरप का कोई भी खास साइड इफ़ेक्ट नहीं होता है, बट अगर आप ये सिरप ओवरडोज की मात्रा में लेंगे तो आपका पेट खराब हो सकता है, आपको डायरिया की समस्या हो सकती है, आपको वोमिटिंग की समस्या हो सकती है, आपको नींद आ सकता है। इसके अलावा और भी समस्या हो सकता है अगर आप ये सिरप ओवरडोज की मात्रा में लेंगे तो। इसके अलावा यदि आपको और कोई दिक्कत और कोई समस्या है तो एक बार अपने डॉक्टर या pharmacist से आप अपनी दिक्कत परेशानी जाए बताएं। उसके बाद में कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन लें। कभी भी आप कोई भी दवा, कोई भी मेडिसिन खुद से उपयोग ना करें।